जय हिंद फ्रेंड्स। भारतीय राज्य व्यवस्था की सीरीज हमारी चल रही थी और उस सीरीज में हम लोगों ने भारतीय संविधान की विशेषताएं, उसके महत्वपूर्ण अनुच्छेद और अनुसूचियां ये देख लिया था। इस अनुसूची में क्या-क्या प्रावधान है ये भी देख लिया था। साथ में हमने नागरिकता ख़त्म कर ली थी और प्रस्तावना का टॉपिक भी समाप्त हो चुका। अब जो हमारा टॉपिक चल रहा था वो था मूल अधिकार, और मूल अधिकार मैंने बताया था कि संविधान में निरपेक्ष नहीं है, सापेक्ष है। ठीक। और कुछ मूल अधिकार हैं जो केवल नागरिकों को प्राप्त हैं, वो आप ध्यान रखिएगा। साथ में हमने कितने तरीके के मूल अधिकार देख लिया था। पहला हमने ये देखा था आर्टिकल 14। आर्टिकल 14 क्या कहता है? समानता का अधिकार, विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण। आर्टिकल 15 क्या कहता है? धर्म, मूल, वंश, जाति, जन्म स्थान, इनके आधार, लिंग, इनके आधार पर भेदभाव नहीं हो सकता। ठीक। फिर उसके बाद 16 में हमने ये देखा था कि लोक नियोजन के विषय में राज्य द्वारा भेदभाव नहीं किया जाएगा, उसमें भी समानता दी गई है लोक नियोजन के सब्जेक्ट मैटर पर। फिर 17 में दिया गया था कि अस्पृश्यता का अंत हो गया है, और आर्टिकल 18 में दिया गया था कि उपाधियों का अंत। साथ में हमने ये भी देखा था कि जो पद्म विभूषण, पद्म भूषण, ये सब पुरस्कार हैं, ये सब उपाधियां नहीं हैं, ये पुरस्कार हैं, और उपाधियों और पुरस्कार में अंतर होता है। ठीक। फिर आर्टिकल 19 हमने देखा स्वतंत्रता का अधिकार, जिसमें हमको छह प्रकार की स्वतंत्रता मिली हुई है। आर्टिकल 20 देखा दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण का अधिकार। आर्टिकल 21 देखा जीवन का अधिकार। 21 ए देखा शिक्षा का अधिकार, और साथ में 22 देखा, तो 22 देखा, 22 में क्या दिया गया था? हिरासत में जो व्यक्ति रखे गए हैं उनके क्या अधिकार है। फिर हमने शोषण के विरुद्ध अधिकार देखा आर्टिकल 23 और 24। आर्टिकल 23 क्या कहता है कि <clears throat> महिलाओं और महिलाओं का शोषण और बलात् श्रम ये सब नहीं किया जा सकता, ये असंवैधानिक है। और आर्टिकल 24 देखा जो बच्चों के लिए था कि बच्चों का शोषण 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी कारखाने या ऐसी जगह पर नहीं लगाया जा सकता जहाँ पर उनके जीवन के समक्ष खतरा हो, घरेलू कार्यों में लगाया जा सकता है।
आर्टिकल 24 तक हो गया था, 25 में हमने देखा धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार है। 26 में हमने देखा कि धर्म के प्रबंधन का अधिकार है। 27 में हमने ये देखा था कि किसी व्यक्ति को किसी विशेष धर्म के बढ़ावा के लिए, प्रमोशन के लिए कर अदायगी से छूट है, राज्य ऐसा कोई प्रावधान नहीं कर सकता। आर्टिकल 28 हमने ये देख लिया था कि <clears throat> अगर आ, एक तरीके से कि आर्टिकल 28 मैं थोड़ा भूल रहा हूँ, आर्टिकल 28 है था ये कि जो है राज्य के द्वारा जो शासित वित्त पोषित या राज्य के द्वारा शासित संस्थान में धर्म की शिक्षा नहीं दी जाएगी, ठीक। और अगर नाबालिग हैं तो फिर जो है उनका डिसीजन कौन करेगा? माता पिता। यह है आर्टिकल 20। आर्टिकल 29 और 30 में क्या था कि अल्पसंख्यकों के लिए धर्म और उनको संस्कृति, अपनी भाषा, अपनी लिपि के संरक्षण का अधिकार है। और आर्टिकल 30 ये बताता है कि वो उस संरक्षण के लिए अपने शिक्षण संस्थान को स्थापित कर सकते हैं और उनका प्रबंधन कर सकते हैं। यहाँ तक हमने देख लिया। आज जो हम मूल अधिकार की बात करेंगे वो हमारा लास्ट मूल अधिकार है, छठवां मूल अधिकार, और उसका नाम है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, आर्टिकल 32। 31 में हम लोग बाद में आएंगे, जो कि अब मूल अधिकार रहा नहीं, संपत्ति का अधिकार था, इस वजह से वो आगे बढ़ रहा, ठीक है, वो कानूनी अधिकार में चला गया था। तो आर्टिकल 32 देखते हैं। आर्टिकल 32 क्या कहता है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि एक स्वस्थ लोकतंत्र में आपको अधिकारों की गारंटी दी जाती है, जिसे आप कह रहे हैं कि मूल अधिकार आपको दिए गए हैं।
अब उस गारंटी का मतलब ये है कि अगर उनका उल्लंघन होता है तो आप उसको इन्फोर्स करने के लिए, उसको लागू कराने के लिए या उससे बचाव के लिए आप कहाँ जाएंगे? अगर आपको ऐसा कोई तंत्र ना मिले, आपको ये अधिकार ही ना मिले कि आप उस अधिकार को प्रोटेक्ट करना भी आपका मूल अधिकार है, अगर ये चीज़ें ना दी जाएँ ना दी जाएँ तो इसका मतलब ये हुआ कि मूल अधिकार देने का कोई भी मतलब नहीं है। ठीक, तो ये क्या कह रहा है ये आर्टिकल? ये आर्टिकल ये कह रहा है कि अगर आपके जो मूल अधिकार दिए गए हैं आपको, समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, अंता धर्म अंतःकरण मानने का अधिकार, अल्पसंख्यकों को अपनी संस्कृति और शिक्षा का अधिकार, ये जो अधिकार दिए गए हैं, अगर इनमें से किसी भी अधिकार का उल्लंघन होता है तो आप क्या करेंगे? अपने अधिकार को पाने के लिए किसी ऐसी संस्था पर जाएंगे जिसके लिए ये बाध्य हो कि वो आपको मूल अधिकारों का क्या करेगी? रक्षा करेगी, आपको आपका मूल अधिकार क्या करेगी? दिलाएगी। ठीक, तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार संविधान की आत्मा, ये किसकी वर्ड हैं? डॉक्टर अंबेडकर जी के। आत्मा इस वजह से कहा गया क्योंकि अगर आत्मा को निकाल लिया जाए तो शरीर बिना काम के रहता है। ठीक वैसे ही अगर मूल अधिकारों से ये आर्टिकल या संविधान से ये आर्टिकल निकाल लिया जाए तो संविधान क्या है? महज एक कागज का टुकड़ा है और कुछ नहीं। ठीक, तो article 32, तो यहां पर लिख लीजिएगा, मूल अधिकार अर्थहीन, तर्कहीन और शक्तिविहीन हैं यदि उनको लागू करना या उनकी गारंटी या रक्षक की व्यवस्था, अरेंजमेंट संविधान द्वारा ना किया जाए।
वो महत्वहीन है, कहने का ये मतलब है। मूल अधिकारों को जब तक आप इम्प्लीमेंट ना कर सकें तब तक वो आपके किसी महत्व के नहीं है, उनका कोई इम्पोर्टेंस नहीं है। तो ये आर्टिकल क्या कहता है कि इन अधिकारों को लागू करने के लिए भी आपको अधिकार देता है। मतलब ये अपने आप में क्या है, मूल अधिकारों को इम्प्लीमेंट करना भी अपने आप में क्या है, मूल अधिकार है। और सबसे बड़ी बात यह है, सबसे बड़ी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट को मूल अधिकारों की गारंटी देने वाला या संविधान का रक्षक बताया गया है, कस्टोडियन। ये आपका पूछा गया है आपके एग्जाम में कि संविधान का कस्टोडियन कौन है, तो कौन है? सुप्रीम कोर्ट, उच्चतम न्यायालय। आपको मैंने बताया था प्रस्तावना जब पढ़ा रहा था कि भारतीय संसद संविधान में कुछ भी परिवर्तन कर सकती है सिवाय एक परिवर्तन के कि वो संविधान के मूल ढांचे को नहीं बदल सकती, जिसको आप कहते हैं बेसिक स्ट्रक्चर। बेसिक स्ट्रक्चर वो है कि अगर उसको हटा दिया जाए तो संविधान में कुछ नहीं रह जाएगा। ठीक, तो सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा है कि article 32 संविधान के मूल ढांचे का भाग है। इसका मतलब ये हुआ कि इस आर्टिकल को संसद या गवर्नमेंट चाहे आपसे छीनना तो छीन नहीं सकती। ठीक, मतलब इस भाग में संविधान संशोधन करके इसमें कमी नहीं की जा सकती। आपको ज़्यादा और अधिकार दे सकती है वो अलग बात है, लेकिन इसमें कमी नहीं कर सकती। मतलब संशोधन नेगेटिव सेंस में नहीं होना चाहिए, पॉजिटिव सेंस में कितना भी संशोधन आप करते रहिए। ठीक, अब देखिए इन मूल अधिकारों को इंप्लीमेंट करने के लिए लागू करने के लिए संविधान में व्यवस्था की गई है। क्या व्यवस्था की गई है? पहली चीज कि इनके उल्लंघन पर डायरेक्ट मतलब सीधे सुप्रीम कोर्ट जाया जा सकता है। ये पहली बात है। आप डायरेक्ट क्या कर, क्या कीजिए, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकते। दूसरी बात, इसमें यह भी कहा गया है कि कोई ज़रूरी नहीं कि जिस व्यक्ति का मूल अधिकार का उल्लंघन हो रहा हो वही सुप्रीम कोर्ट जाए, उसके बिहाफ पर उसकी तरफ से कोई दूसरा व्यक्ति भी जा सकता है। हो सकता है जिसका मूल अधिकार का उल्लंघन हो रहा हो वो डर रहा हो या उसको उतना जानकारी ना हो कि हमारे मूल अधिकार का उल्लंघन हो रहा है, तो दूसरा भी क्या कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट जा सकता है और बता सकता है कि फलाने व्यक्ति का मूल का मूल अधिकार का उल्लंघन हो रहा है और आप इसमें कुछ कीजिए। सुप्रीम कोर्ट सारी सुनवाइयाँ रोक करके सबसे पहले इसी अर्जी को सुनेगा। ठीक। तीसरी बात, ये जो आप सुनते हैं ना पीआईएल, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जिसको आप हिंदी में बोलते हैं जनहित याचिका, ये यही चीज़ है। जन का मूल अधिकार का उल्लंघन होता है तो जन की तरफ से कोई एक व्यक्ति जो कि बहुत ज़्यादा जागरूक है, पढ़ा लिखा है, उसको अपने अधिकारों के बारे में पता है और वो जन की तरफ से जाकर के क्या लगा देता है, याचिका, कि इन जन का कल्याण कीजिए, ठीक, पब्लिक का कल्याण कीजिए। तो इसी वजह से उसको पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन बोलते हैं, जनहित याचिका बोलते हैं। ठीक, इसकी कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जब हम लोग पढ़ेंगे सुप्रीम कोर्ट फिर बताएंगे कि ये कहाँ से आया कॉन्सेप्ट। ठीक, तीसरी बात यह है कि इस इस मतलब article 32 इसके तहत मामला तभी सुप्रीम कोर्ट में जाएगा जब वो फंडामेंटल राइट के उल्लंघन से संबंधित है। अगर किसी का, देखिए अधिकार कई तरीके होते हैं, मूल अधिकार, कानूनी अधिकार, वैधानिक अधिकार, ठीक, सामाजिक अधिकार, आर्थिक अधिकार, राजनीतिक अधिकार, ये सब क्या है? अधिकार है। लेकिन अगर मूल अधिकार का उल्लंघन हुआ है तभी आप इसके तहत सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। बाकी कोई अधिकार का उल्लंघन हुआ हो, कानूनी अधिकार का उल्लंघन हुआ हो, आपकी संपत्ति किसी ने ले रखी हो या कब्जा कर रखा हो, तो वो इस मूल अधिकार के उसमें नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार नहीं। ये जो आपके पास मूल अधिकार हैं छः, उनमें से संबंधित अगर कोई अधिकार आपका छीना जा रहा हो तब आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं इसके तहत। अगर इसके तहत आप किसी और अधिकार को लेकर के गए वहाँ पर, तो फिर आपकी अर्जी क्या हो जाएगी? याचिका निरस्त कर दी जाएगी, ठीक। और आपको कहा जाएगा कि आप कोर्ट एक प्रोसीजर के तहत आइए, पहले लोअर कोर्ट में जाइए, फिर हाई कोर्ट में और फिर सुप्रीम कोर्ट, ठीक। तो ये तीन चीज़ें ज़रा ध्यान में आपको रखना है। चौथी चीज़, चौथी चीज़ यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान में रखना है, वो ये कि संसद चाहे तो यह अधिकार कि इन अधिकारों से संबंधित याचिका की सुनवाई का अधिकार अधीनस्थ न्यायालयों को भी दे सकती है। यहाँ पर दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। पहली बात तो ये कौन करेगा? संसद करेगी। संसद इस वजह से ताकि पूरे भारत राज्य क्षेत्र में वो क्या रहे, यूनिफॉर्मिटी रहे। नागरिकता किसका अधिकार है? केंद्र सरकार का, संघ सरकार का।
ठीक, अधिकार किसने दिया लोगों को? संविधान ने। संविधान कहाँ से शक्ति प्राप्त कर रहा? लोगों से। तो पूरे देश में जब एक ही संविधान लागू है तो संविधान में संशोधन का अधिकार भी किसको है? संसद को। तो संसद चाहे तो देखिए, मूल अधिकारों से संबंधित याचिका की सुनवाई करने का अधिकार दो कोर्ट को है, एक सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल 32 के तहत और एक है हाई कोर्ट को आर्टिकल 226 के तहत। इनको ये अधिकार संविधान ने पहले से ही दे रखा है, जिस समय संविधान बना था। इसके अलावा बाकी किसी कोर्ट को अगर ऐसी याचिका की सुनवाई का अधिकार देना है तो वो कौन देगा? संसद। और जिन कोर्टों को देगा वो इन दो के अलावा होंगे। तो हाई कोर्ट के नीचे कौन हुआ? लोअर कोर्ट, जिला न्यायालय, सत्र न्यायालय, ये सब। ठीक, तो यहाँ पर हाई कोर्ट शामिल नहीं है क्योंकि हाई कोर्ट को पहले से ही ये अधिकार। ठीक है, तो ये चार बातें आप इसमें ध्यान में रखिएगा। ठीक, अब देखिए, इन अधिकारों को लागू करने के लिए सुप्रीम कोर्ट क्या करता है? रिट जारी करता है, डब्ल्यू आर आई टी। इसको हिंदी में विशेषाधिकार भी बोला जाता है। आपने अभी तक दो ही विशेषाधिकार पढ़े थे जब मैंने आपको आ, आर्टिकल 14 पढ़ाया था, विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण। उसमें मैंने अपवाद में ये बताया था कि दो प्रकार के विशेषाधिकार सांसदों और विधायकों को मिले हैं। आर्टिकल 105 के तहत सांसदों को मिले हैं, संसदीय विशेषाधिकार जिसे बोलते हैं, और दूसरा मैंने बोला था आर्टिकल एक सौ चौरानबे के तहत राज्य के विधायकों को भी, विधानसभा के जो मेंबर्स हैं उनको भी क्या मिला है? विशेषाधिकार मिला है आर्टिकल एक सौ चौरानबे के तहत। लेकिन इन सबसे ऊपर जो विशेषाधिकार है वो भारत की जनता को मिला है। पुराने समय में जब औपनिवेशिक शासन था या जब राजा राजतंत्र था, भारत में अलग अलग राजा काम करते थे, तो राजा किसी विशेष व्यक्ति के लिए क्या करता था, उसको विशेष विशेषाधिकार देने के लिए उसको रिट जारी करता था कि एक विशेष व्यक्ति हैं। ठीक वैसे ही जैसे डीएम की गाड़ी में लाल बत्ती लगी रहती है या किसी सांसद या विधायक की गाड़ी में लाल बत्ती लगी रहती थी, वो उनका क्या था, एक तरीके से विशेष दर्जा। तो ठीक वैसे ही संविधान ने क्या किया है, सुप्रीम कोर्ट को कुछ पावर्स दी गई हैं रिट जारी करने की।
अब इन रिट के बारे में आपको, रिट क्या है? विशेषाधिकार, और इसी विशेषाधिकार के कारण इनको एक दूसरा नाम दिया गया, न्याय का झरना। ये वर्ड थोड़ा ध्यान रखिएगा क्योंकि ये आपसे पूछा जाता है। तो संविधान में न्याय का झरना किसे कहा जाता है? रिट्स को। क्यों? क्योंकि इनके द्वारा व्यक्तियों के मूल अधिकार का संरक्षण होता है। मूल अधिकार के उल्लंघन के लिए वो सुप्रीम कोर्ट जाते हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट यही रिट जारी करता है, उनको विशेषाधिकार दे करके पूछता है जो जिन्होंने उनके अधिकार का उल्लंघन किया उनसे। ठीक, अब क्या है, इस रिट के बारे में आपको तीन चीजें ध्यान में रखनी है। पहला, रिट का न्यायिक अधिकार। दूसरा, क्षेत्राधिकार। न्यायिक अधिकार ये है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं बताने जा रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट ओनली, ये ओनली वर्ड हाईलाइट कर लीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट केवल और केवल मूल अधिकार से संबंधित रिट जारी कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट केवल उन्हीं मामलों में रिट जारी करेगा जो संविधान, जो क्या हो, मूल अधिकार से संबद्ध हो। मूल अधिकार के उल्लंघन पर व्यक्ति इनके पास गया और इन्होंने रिट जारी की। लेकिन हाई कोर्ट किसी भी मामले में, चाहे वो मूल अधिकार हो, चाहे राजनीतिक अधिकार हो, चाहे संवैधानिक अधिकार हो, चाहे आर्थिक आधार हो, चाहे अधिकार हो, चाहे राजनीतिक अधिकार हो, चाहे संपत्ति से अधिकार से रिलेटेड हो, किसी भी मामले में रिट जारी कर सकता। इसका मतलब ये हुआ कि हाई कोर्ट की रिट जारी करने की पावर सुप्रीम कोर्ट की रिट जारी करने की पावर से क्या है, बड़ी है। और इसी को संवैधानिक भाषा में बोलते हैं कि हाई कोर्ट का न्यायिक अधिकार सुप्रीम कोर्ट के न्यायिक अधिकार से बड़ा है। सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा लेकिन है तो है। ठीक, तो यहाँ पर न्यायिक अधिकार में लिख लीजिएगा कि हाई कोर्ट का न्यायिक अधिकार सुप्रीम कोर्ट के न्यायिक अधिकार से बड़ा है।
ठीक, न्यायिक अधिकार क्यों? क्योंकि ये जो जुडिशरी के मैटर हैं ये इनकी बात की जा रही है। ठीक, क्षेत्र की बात नहीं की जा रही है। क्षेत्राधिकार में क्या है कि हाई कोर्ट जिस राज्य का है उसी राज्य के व्यक्ति के मामलों की सुनवाई कर सकता है और उसी राज्य के व्यक्तियों को क्या कर सकता है, रिट जारी कर सकता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट पूरे भारत में कहीं किसी भी राज्य के नागरिकों को रिट जारी कर सकता है। तो क्षेत्राधिकार क्या हुआ? सुप्रीम कोर्ट का बड़ा हुआ इससे हाई कोर्ट से। आज सुप्रीम कोर्ट में क्या है कि किसी भी राज्य के नागरिक के लिए रिट जारी कर सकता है, किसी भी राज्य के नागरिक के लिए। और हाई कोर्ट क्या कर रहा है? केवल उन्हीं नागरिकों के लिए रिट जारी करेगा जो संबंधित राज्य के हैं, जो संबंधित क्या है, राज्य के। राज्य से बाहर के व्यक्तियों के लिए रिट जारी नहीं कर सकते। इसका मतलब ये हुआ कि क्षेत्राधिकार सुप्रीम कोर्ट का, ये भौगोलिक क्षेत्राधिकार है, वो ज़्यादा है सुप्रीम वो हाई कोर्ट से। ठीक, और तीसरी बात, जो तीसरी बात है वो और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हाई कोर्ट रिट जारी करने का, हाई कोर्ट के पास रिट जारी करने का विवेकाधिकार है। विवेकाधिकार का मतलब उसकी मर्जी की बात है, अगर उनका मूड सही नहीं है तो मना भी कर सकते। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के पास ये विवेकाधिकार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के पास क्या है? अनिवार्यता, बाध्यता है, उनको रिट जारी ही करनी पड़ेगी। मूल अधिकारों से संबंधित ही जारी कर सकते हैं और किसी अधिकार से संबंधित जारी नहीं कर सकते। लेकिन बाध्यता है कि मूल अधिकार के माम, संबंधित मामला जाएगा तो उनको जारी ही करनी है, उनके मूड की बात नहीं होगी। और इसी प्रावधान के कारण ही इसको संविधान का रक्षक बोला जाता है।
मूल अधिकारियों की गारंटी देने वाली संस्था बोली जाती है सुप्रीम कोर्ट, इसी प्रावधान के कारण। ठीक, अब देख लेते हैं कि कौन-कौन सी रिट जारी हो सकती हैं। कुल पांच प्रकार की रिट जारी हो सकती है। ठीक है, पहला है बंदी प्रत्यक्षीकरण, इसको बोलते हैं हैबियस कॉर्पस। दूसरी है परमादेश मैंडमस। तीसरी है प्रतिषेध प्रोहिबिशन। चौथी है उत्प्रेषण सेरसियररी, सेरीसरी इसको बोलते हैं, C R T I O R A R I. और पांचवी है अधिकार प्रक्षा को वारंटो। बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब बंदी और बंदे से मत समझिएगा। बंदी प्रत्यक्षीकरण का क्या मतलब है कि सशरीर उपस्थित किया जाए या उपस्थित हो। पहली बात, बंदी प्रत्यक्षीकरण का क्या मतलब है कि किसी को किसी ने हिरासत में ले रखा है अपने, एक तरीके से नज़र बंद कर दिया है और कहा कि बाहर नहीं निकलना है।
उनके सगे संबंधियों को पता चला है किसी को, या उसी ने किसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट में लेटर भेजा कि हमें अनर्गल रूप से क्या किया गया है, कैद किया गया है एक रूम में। सुप्रीम कोर्ट को अर्जी मिली और उन्होंने तुरंत कहा कि उस व्यक्ति को लाया जाए। अब राज्य और पुलिस की ज़िम्मेदारी है कि उस व्यक्ति को ढूंढ करके ले करके सुप्रीम कोर्ट के सामने उपस्थित करें। जब उपस्थित करेंगे, स्वाभाविक सी बात है कि वो क्या किया करेगा, अपने कैद से छूटेंगे वो, तभी वहाँ तक जाएँगे। तो बताएँगे कि हमको इन्होंने कैद कर रखा था। तो जिन्होंने कैद कर रखा था बिना किसी वजह के, उनको क्या होगी, सजा होगी। ठीक। तो पहली बात बंदी प्रत्यक्षीकरण में क्या है कि ये सार्वजनिक और निजी दोनों मामलों में लागू होता है। मतलब अगर राज्य ने बंदी बना लिया है तब भी, और किसी व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति को बंदी बना लिया है तब भी। ठीक। केवल और केवल ये ध्यान रखना है कि चार वजहें ऐसी हैं जब ये रिट नहीं लगा सकते। कौन कौन सी वजहें हैं? जब गिरफ्तारी कानून सम्मत हो, मतलब किसी कानून के अनुसार उनको क्या किया गया हो, गिरफ्तार किया गया हो, तब ये जो है क्या कर सकते हैं, नहीं लगा सकते। ठीक। दूसरी बात क्या है कि जब गिरफ्तारी विधानमंडल, पार्लियामेंट, संसद या किसी कोर्ट के high court, sorry court, high court, supreme court या लोअर कोर्ट के अवमानना के कारण हुई हो, तब भी इनको क्या किया जा सकता है, ये वाली रिट का उपयोग सुप्रीम कोर्ट नहीं कर सकता। ठीक। थर्ड, न्यायालय द्वारा, जिसे आप कहते हैं ना जुडिशियल कस्टडी, न्याय द्वारा, न्यायालय द्वारा विधि सम्मत, तब भी बंदी बंदी प्रत्यक्षीकरण हेबियस कॉर्पस रिट नहीं लगाई जा सकती। और चौथा, जब न्यायालय के अधिकार क्षेत्र के बाहर गिरफ्तारी हुई हो, जैसे जैसे किसी ने देशद्रोह किया हो, देशद्रोह मतलब सेना में है और वो खुफिया जानकारी दुश्मन देशों को दे रहा है, सेना ने उस पर क्या किया, कोर्ट मार्शल किया, मामले की क्या हुई, सुनवाई हुई। अब वो क्या है, वो हाई कोर्ट के क्षेत्र से बाहर है, तो ये बंद बंदी प्रत्यक्षीकरण वहाँ पर नहीं लगाया जा सकता। ठीक, ये बात समझ में आ गई? ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं परमादेश। परमादेश का क्या मतलब है? परमादेश, परम आदेश मतलब एक ऐसा आदेश जो कि अपनी बहुत उच्च महत्व रखता हो। परमादेश का मतलब सुप्रीम कोर्ट इसमें क्या करता है, आदेश निकालता है कि हम आदेश देते हैं। ठीक, तो परमादेश में आपको ये ध्यान में रखना है, निजी व्यक्तियों के खिलाफ ये यूज नहीं हो सकती, प्राइवेट सेक्टर में यूज नहीं हो सकती। दूसरी बात आपको ध्यान में रखना है, राष्ट्रपति, राज्यपाल के खिलाफ यूज नहीं हो सकती, मतलब सुप्रीम कोर्ट उनको कोई आदेश नहीं दे सकता। ठीक, ये क्यों ऐसा किया गया है? क्योंकि इनको क्या है, संविधान के ये संवैधानिक विशिष्ट पद हैं, और जब संवैधानिक विशिष्ट पद हैं तो इनको ये छूट मिली है कि ये क्या कर सकते हैं, इस रिट के क्या है, ऊपर हैं, तो न्यायालय इनको क्या कर सकता है, रिट जारी नहीं कर सकता। ठीक, एक तीसरी बात, ये और कब जो है नहीं लागू हो सकती, ये और नहीं लागू हो सकती सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ, मुख्य न्यायाधीश के खिलाफ ये लागू नहीं हो सकती। जब कर्तव्य विवेकानुसार किया गया हो तब भी ये लागू नहीं हो सकता। कुछ विशेषाधिकार के रूप में अगर किया गया हो तब भी ये लागू नहीं हो सकता। ठीक, जो गैर संवैधानिक पद हैं उनके खिलाफ ये नहीं लागू हो सकता। ठीक, बात समझ में आ गई? तो परमादेश में ये ध्यान रखिएगा। इसमें क्या करते हैं, सुप्रीम कोर्ट आदेश देते हैं कि हम आदेश देते हैं कि ये ये काम किया जाए, लेकिन आदेश इन छह लोगों को नहीं दे सकते, निजी व्यक्तियों को नहीं दे सकते, मतलब किसी कंपनी को या किसी निजी व्यक्ति को। स्वाभाविक सी बात है कि ये क्या है, केवल एक सरकारी संस्था को ऑर्डर दे सकते हैं। ठीक, प्रतिषेध, प्रतिषेध और उत्प्रेषण ये दोनों न्यायिक मामलों में यूज होते हैं। ठीक, निजी में नहीं यूज हो सकते, विधायी मैटर पर नहीं यूज होते। ठीक, देखिए प्रतिषेध में क्या करते हैं, प्रतिषेध में ये होता है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट को अगर ये लगता है कि, अभी हम सुप्रीम कोर्ट की बात कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट की ही बात करते हैं, सुप्रीम कोर्ट को ये लगता है कि कोई मैटर है और वो जो है वो लोअर कोर्ट के लेवल का नहीं है, मतलब उसकी सुनवाई लोअर कोर्ट में नहीं हो सकती, लेकिन फिर भी लोअर कोर्ट में क्या है, पेंडिंग है। तो सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, उस मैटर को कहता है कि वो लिखित आदेश देता है लोअर कोर्ट को कि आप इस मामले की सुनवाई मत कीजिए। प्रतिषेध मतलब मना करना, मना कर रहे हैं कि आप इसकी सुनवाई मत कीजिए और आप इसको इस मैटर को हायर लेवल पर भेजिए। तो इसमें क्या होता है प्रतिषेध में कि वो मामला भी सुनवाई के लिए खुला नहीं है लोअर कोर्ट में, वो क्या है, अभी विचाराधीन है वहाँ पर, अभी उस पर सुनवाई नहीं हुई है, और तब तक में सुप्रीम कोर्ट ने एक रिट लगा करके कहा कि आप इस मामले को क्या कीजिए, ऊपर भेजिए, हायर लेवल पर भेजिए। तो इसमें क्या करते हैं, इसमें सुनवाई से मना करते हैं, लेकिन वो मैटर कौन से होने चाहिए, न्यायिक मामले, विधायी, निजी, ये सब मामले नहीं होनी चाहिए। प्रोहिबिशन में एक चीज़ आपको और ध्यान में रखना है, शुरुआत में खाली न्यायिक मामले ही ऊपर मंगाए जाते थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बाद में प्रशासनिक मामलों में भी यही चीज़ कर दिया, एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स में। तो प्रतिषेध दोनों में लागू होता है, प्रशासनिक प्लस न्यायिक दोनों में। उत्प्रेषण में ओनली न्यायिक, और उत्प्रेषण में होता क्या है? उत्प्रेषण में ये होता है कि कोई मामला उनके क्षेत्राधिकार का नहीं है, फिर भी लोअर कोर्ट ने उसकी मामले की सुनवाई की और डिसीजन भी दे दिया। इंटरेस्टिंग बात है, सुनने में अजीब लग रहा होगा लेकिन है तो है। उत्प्रेषण में क्या होता है, यहाँ पर प्रोहिबिशन में क्या होता था कि हमने मामले की सुनवाई करने से पहले उनको मना कर दिया और मामले को अपने पास बुला लिया, हायर अपने पास मंगा लिया हायर लेवल पर। उत्प्रेषण में क्या करते थे? उत्प्रेषण में क्या करते हैं कि इसमें जब मामले की सुनवाई हो जाती है लोअर कोर्ट में, उसके बाद उनको पता चलता है कि ये तो लोअर कोर्ट का मामला था ही नहीं। फिर उनको क्या किया गया, वहाँ पर उनसे कहा जाता है कि आप क्या कीजिए, इस मैटर को ऊपर भेजिए। तो अगर मामले की सुनवाई के पहले हम मामला मंगा रहे हैं तो प्रतिषेध, और मामले की सुनवाई हो जाने के बाद डिसीजन आ गया, फिर उसके बाद हमें एहसास हुआ कि नहीं ये लोअर कोर्ट का उनके क्षेत्राधिकार का मामला नहीं था, तब हम क्या लगाते हैं, तब ये रिट क्या उनकी होती है, उत्प्रेषण। ये दोनों रिट सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट क्या करता है, लोअर कोर्ट को जारी करता है। ये ना तो किसी अधिकारी को जारी होते हैं, ना किसी सार्वजनिक पद पर बैठे व्यक्तियों को। ठीक। तीसरी बात, अधिकार प्रक्षा। अधिकार प्रक्षा मतलब कोई व्यक्ति अगर किसी पद के लिए दावा कर रहा है तो उस सार्वजनिक पद के लिए उसके दावे की जांच की जाती है, पूछा जाता है कि आप किस अधिकार से ये दावा कर रहे हैं। ठीक, जैसे जैसे आपको बता दें कि अगर कहीं पर मिनिमम मैक्सिमम एज क्या है रिटायरमेंट की सिक्सटी टू, तो सिक्सटी टू ईयर्स, और व्यक्ति सिक्सटी टू से ऊपर एज चला गया और फिर भी वो क्या कर रहा है, उस सीट को छोड़ने को तैयार नहीं। तो जब तैयार नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट क्या कहेगा, उससे कहेगा कि भाई अपनी ये बताइए, जब इसकी मैक्सिमम रिटायरमेंट एज 62 है और आप 62.1 पहुंच गए तो फिर आप किस अधिकार से यहाँ पर बैठे हैं। ठीक है, तो उनके दावे की क्या करेगा, जांच करेगा। यहाँ पर दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। पहला, सार्वजनिक पद होना चाहिए, पब्लिक जो होना चाहिए वो पब्लिक इंटरेस्ट में, पब्लिक वाला जो पद है वो सार्वजनिक पद होना चाहिए। ठीक है, निजी पद नहीं होना चाहिए। ठीक, यहाँ पर लिख लीजिएगा, निजी पद मंत्री के निजी सचिव, प्राइवेट सेक्रेटरी, इन सब का पद नहीं होना चाहिए। ठीक। और तीसरी बात कि इसको किसी भी व्यक्ति द्वारा लगाया जा सकता है। लगाया मतलब रिट जारी करने की याचिका या शिकायत किसी भी व्यक्ति द्वारा की जा सकती है। ठीक, बात समझ में आ गई। तो ये चीज़ें ज़रा ध्यान में रखिएगा। ये सब बहुत पूछा जाता है, कौन कौन सी रिट जारी कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट केवल यही पांच प्रकार की रिट जारी कर सकता है, हाई कोर्ट इससे ज़्यादा भी रिट जारी कर सकता है। ठीक, सुप्रीम कोर्ट भी इससे ज़्यादा रिट जारी कर सकता है, लेकिन वो किससे, किसके मैटर से रिलेटेड हो, फंडामेंटल राइट के मैटर। अगर और किसी राइट्स के मैटर से है तब वो जारी नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक यही पांच रिट का इस्तेमाल किया है, इस वजह से हम पांच पढ़ते हैं। अगर और नई रिट वो जारी करेंगे तो हम अगले बार से नई रिट का भी पढ़ेंगे। ठीक है, तो अगर आपसे पूछा जाए क्या केवल यही पांच रिट जारी कर सकता है, नहीं, उससे ज़्यादा भी जारी कर सकता है। बस सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का न्यायिक क्षेत्राधिकार और भौगोलिक क्षेत्राधिकार, ये दोनों का अंतर जरा आप ध्यान रखिए। ठीक है, और कल हम लोग पढ़ेंगे संपत्ति का अधिकार और फिर इसके मूल अधिकार के अपवाद। तो यहाँ पर क्या हमने देखा कि उत्प्रेषण प्रतिषेध, यहाँ पर एक करेक्शन कर लीजिए। करेक्शन ये है, ये गलती से लिख गया था, प्रतिषेध और उत्प्रेषण न्यायिक या अर्धन्यायिक दोनों के लिए। प्रतिषेध में ओनली लगा लीजिए कि यहाँ पर प्रतिषेध खाली न्यायिक और अर्धन्यायिक संस्थाओं या मामलों में जारी किया जाएगा। उत्प्रेषण में न्यायिक, अर्धन्यायिक प्लस प्रशासनिक।
दोनों चीज़ें शामिल होंगी। उत्प्रेषण में न्यायिक, अर्धन्यायिक और प्रशासनिक तीनों, और प्रतिषेध में केवल न्यायिक या अर्धन्यायिक। बस। मूल अधिकार के अपवाद ये हमने आपको शुरुआत में बेसिक में बताया था, सशस्त्र बलों के लिए यूज नहीं होता, जो गुप्तचर एजेंसियां उनके लिए मूल अधिकार नहीं यूज होता। जो संवैधानिक, जो जहाँ पर सेना का शासन हो वहाँ पर सैन्य शासन, वहाँ पर मूल अधिकार की बात नहीं की जाती, ठीक है। और यही फ़र्क है एक सैन्य शासन में, एक राजतंत्र में और एक लोकतंत्र, ठीक। तो अगर हम एक अच्छे लोकतंत्र में हैं, एक जीवंत लोकतंत्र में हैं, जहाँ का संविधान एक जीवंत दस्तावेज है, जीवंत दस्तावेज इसी वजह से कहा जाता है कि समय के साथ अपने आप को परिवर्तित करना, चेंज करना, संशोधन समय के साथ होना चाहिए, नए नए विचार समाहित होने चाहिए और जो ऑब्सोल्यूट हो गए हैं विचार उनको क्या करना चाहिए, हटा देना चाहिए, ठीक है। तो खूब अच्छे से पढ़ाई कीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते रहिए, चाहे आप घटना चक्र ले लीजिए या किसी और पब्लिकेशन की बुक। साथ में जो करंट सीरीज, करंट अफेयर्स की सीरीज हमारी चल रही है उसको भी कंटिन्यू करते रहिए। कुछ आपके और सुझाव हों तो भी दीजिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। रिवीजन का, पढ़ाई का कोई तोड़ नहीं, शॉर्टकट के चक्कर में मत पड़िए, दस किताबों के चक्कर में मत पड़िएगा, एक ही बुक को कई बार वोट डालिए, ठीक। तो खूब अच्छे से मेहनत कीजिए। धन्यवाद।